बिहार में सियासी उठापटक के बीच एक और बड़ी खबर आपके सामने। bjp सांसद राधा मोहन सिंह राजभवन पहुंचे, राजभवन पहुंचे राधा मोहन सिंह bjp के सांसद। तो हलचलें हर घड़ी बढ़ती जा रही हैं। बिहार में बैठकों का दौर, मीटिंग्स का दौर। रुपेश के पास सीधे चलेंगे। रुपेश, राजभवन में अब हलचल बढ़ती दिखाई दे रही है। राधा मोहन सिंह पहला नाम जो राजभवन पहुंचे।
देखिए, राजभवन की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है कल। खासकर सबकी निगाहें राजभवन पर टिकी होंगी, क्योंकि राजभवन क्या फैसला लेता है, ना सिर्फ जेडीयू खेमे की तमाम उम्मीदें राजभवन पर टिकी होंगी, बल्कि राजद भी कोशिश करेगा कि राजभवन से उसे इस आधार पर उम्मीद होगी कि अगर वो सबसे बड़ी पार्टी है, वो सरकार बनाने के न्योते की मांग करते हैं तो राजभवन का रुख क्या होता है। राजभवन उन्हें न्योता देता है, उन्हें अंदर आने देता है, और अगर नहीं आने देता है तो क्या पिछली बार की तरह वो राजभवन के ठीक सामने अपने विधायकों का परेड भी करवाएंगे। ये राजद खेमे में रणनीति बन चुकी है। लेकिन जो जेडीयू और bjp की रणनीति है कि आज शाम चार बजे जो विधायक दल की बैठक होगी bjp की, उसमें bjp अपने तमाम विधायकों से समर्थन के पत्र पर हस्ताक्षर लेगी और देर शाम तक मुख्यमंत्री आवास में वो समर्थन का पत्र पहुंच जाएगा। कल जब दस बजे जेडीयू अपने विधायकों के साथ विधायक दल की बैठक करेगा, वहां समर्थन पत्र पर हस्ताक्षर होगा। ये साथ और और जीतन राम मांझी, ये तमाम समर्थन का पत्र लेकर Nitish Kumar राजभवन जाएंगे। राजभवन में इस्तीफा देने के साथ ही समर्थन का पत्र राज्यपाल को सौंपेंगे और सरकार बनाने का दावा पेश कर देंगे।
जी। हम्म
और बहुत संभव है कि उसके कुछ ही घंटे बाद, यानी कि कल बारह बजे के आसपास Nitish Kumar इस्तीफा दें और उसके साथ ही समर्थन का पत्र सौंपें, सरकार बनाने का दावा पेश करें और चार बजे शाम को राजभवन के राजेंद्र मंडपम में नई सरकार का शपथ ग्रहण हो जाए।
ठीक है, चलिए, बहुत बड़ी खबर आप दे रहे हैं रुपेश, यानी कल तक सब कुछ क्लियर हो जाएगा, पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी।
और आज bjp के कुछ वरिष्ठ नेता जो मुख्यमंत्री आवास
भले ही इस वक्त हमारे साथ जुड़े पार्टी के प्रवक्ता कुछ बता नहीं रहे हैं, लेकिन सोर्सेस तो यही कहते हैं कि कल की तस्वीर क्लियर है। एक बड़ी खबर है, bjp ने कल सुबह नौ बजे बुलाई है बैठक। bjp पदाधिकारियों की पार्टी ऑफिस में बैठक होनी है। तो देखिए, bjp भी लगातार बैठकें कर रही है, आज भी एक बैठक होनी है और bjp ने कल सुबह भी नौ बजे एक बैठक बुलाई है। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी रजनीश हमारे साथ जुड़े हुए, उनका रुख करेंगे। रजनीश, इस खबर पर क्या अपडेट है? आज भी एक बैठक होनी है और कल भी एक बैठक बुलाई जाएगी और इस बीच कहा जा रहा है कि जल्द ही bjp अपना समर्थन पत्र भी सौंपेगी नई सरकार बनाने के लिए।
आ, बिल्कुल देखिए, जो बिहार bjp के प्रभारी हैं उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि शाम की जो बैठक है उसमें लोकसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा होगी और ये एक तरह से एक्सटेंडेड जो स्टेट एग्जीक्यूटिव है उसकी बैठक है। लेकिन सब लोग ये जानते हैं कि जिस तरीके से बिहार में राजनीतिक घटनाक्रम बहुत तेजी से बदल रहे हैं और इस वक्त केंद्र में Nitish Kumar के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है बिहार की राजनीति में वो bjp की है, क्योंकि दोनों मिलकर सरकार बनाने वाले हैं। सरकार बनाने के लिए जो आंकड़ा है उसकी भरपाई ये दोनों करते हैं और जीतन राम मांझी उसमें एक बोनस के तौर पर हैं। तो शाम की जो बैठक होगी निश्चित तौर पर उसमें पार्टी आलाकमान का जो फैसला होगा, पार्टी आलाकमान का जो मैसेज होगा वो तमाम विधायकों को दिया जाएगा और उसके बाद एक और बैठक कल सुबह भी होगी।
जी
लेकिन माना यही जा रहा है कि आज की बैठक जो शाम को होनी है उसका जो पूरा पटकथा है वो तैयार कर ली गई है।
बिल्कुल, आज की बैठकें बेहद महत्वपूर्ण है और रात तक की जो खबरें हम तक आ रही कि रात तक क्या क्या होने वाला है, उसे बहुत सारी तस्वीरें बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी। अवधेश जी, एक सवाल मैं इंडिया गठबंधन को लेकर करना चाह रहा था, क्या इंडिया गठबंधन वो राजनीतिक टाइटैनिक बन गया है जो अपनी पहली ही यात्रा में डूबने की स्थिति में है?
नहीं, इसको इस रूप में कहिए कि I N D I A गठबंधन बनने के पहले ही खत्म हो गया, यानी शिशु का जन्म होने के पहले ही उसका गर्भपात हो गया है, क्योंकि उसके जन्मदाता Nitish Kumar जी थे। बिहार उसकी पहली बैठक हुई थी। तो जब जब Nitish Kumar जी ने ही अब अगर ये स्थिति पैदा कर दी वहां कि बिहार का ही महागठबंधन टूट गया, क्योंकि I N D I A का कोई एक राज्य अगर सबसे सशक्त गठबंधन हो सकता था तो वो बिहार था। पश्चिम बंगाल में संभावना नहीं है, महाराष्ट्र की स्थिति आप देख रहे हैं, पंजाब दिल्ली स्थिति देख रहे हैं। अगर बिहार में ही वही I N D I A खड़ा नहीं हुआ और नीतीश के अलग होने का मूल कारण ही I N D I A में उनकी अनदेखी और उपेक्षा रही और लालू जी और उनके परिवार को ज्यादा महत्व मिलना, उनका नाम न लिया जाना, तो I N D I A है कहां फिर? इसलिए ये जो इस समय Nitish Kumar के जो Nitish Kumar अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ आ जाते हैं, जिसके लिए पूरी तैयारी है, उनके पूरी पार्टी का मत लंबे समय से रहा है कि हमको बड़ा rjd से अलग होना ही चाहिए, हमारे से गलती हो गई है। नीतीश जी को लगा कि हमारी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाएं जो है वो तो यहीं आके विराम लग गई है और नरेंद्र मोदी को ही प्राइम मिनिस्टर बनना है, ये सब मुकाबला नहीं कर सकते हैं आपस में इनका है, तो हम नरेंद्र मोदी के साथ क्यों ना जाएं।
जी
तो ये तो जो दो इससे बड़े राष्ट्रीय इसके जो जो परिणाम आने वाले हैं, एक कि I N D I A पर पूरी तरह ग्रहण लग गया और इससे सबसे ज्यादा अगर तात्कालिक राजनीतिक क्षति होनी है तो वो rjd को होनी है।
जी बिल्कुल
तो ये दो ऐसे परिणाम है क्योंकि लोकसभा चुनाव इनके नेतृत्व दोनों अगर मिल के लड़ते हैं।
बिल्कुल सर, और दिख भी रहा है कि ये इतना बड़ा जो अलायंस तैयार किया गया था एन डी ए को पटखनी देने के लिए, bjp को हराने के लिए, उस अलायंस पे तो ग्रहण लग गया है, ये साफ तौर पर नजर आ भी रहा है।